नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सागर एंड स्वागत है एक और नई वीडियो में। दोस्तों, सामने जो आप कर्टन देख रहे हैं, इसके नीचे खड़ी है जी नई वाली Brezza. जी हाँ दोस्तों, फाइनली जो Brezza है वो लॉन्च हो चुकी है। यहाँ पे आज इसका लॉन्चिंग इवेंट हो रहा है। हम हैं इस टाइम हल्द्वानी के नैनीताल मोटर्स पे एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो Brezza है उसको फाइनली जो है रिवील कर दिया है। देख सकते हैं रेड एंड ब्लैक कलर के Dual Tone के अंदर ये खड़ी हुई है एंड कितनी ही ज़्यादा जो खूबसूरत लग रही है। यहाँ के जो एमएलए हैं लाल कुआँ के, उन्होंने ये इसकी लॉन्चिंग की है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ही खूबसूरत रिफ्रेशिंग सा डिज़ाइन जो है आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे इसका फ्रंट फेशिया कम्प्लीटली चेंज हो चुका है, इंटीरियर भी चेंज है, एक्सटीरियर भी चेंज है। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम आपको इसका फ्रंट फेशिया चेकआउट करा रहे हैं। काफ़ी टाइम से बेसब्री से इंतज़ार हो रहा था कि कब जो है Brezza आएगी, क्योंकि काफ़ी टाइम से एक फेसलिफ्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। तो फ्रंट फेशिया आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको जो है टेल लैम्प का सेटअप जो है वो सब कुछ चेंज हो चुका है एंड ऊपर से आप जब लाइट पड़ती है इस कलर के ऊपर तो बहुत ही अमेजिंग सा ये दिख रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आपको लाइटिंग सेटअप मिल रहा है, डुअल प्रोजेक्टर का सेटअप मिल रहा है, उसी के अंदर आपको एलईडी का सेटअप भी है, डीआरएल्स मिल जाते हैं, ऊपर आपको टर्न इंडिकेटर मिल रहे हैं वो भी एलईडी। तो कंप्लीट आपका जो है एलईडी के अंदर जो ट्रीटमेंट है वो मिल जाता है आपको। ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको डुअल प्रोजेक्टर का सेटअप है। आप देख सकते हैं स्क्वायरिश वाले फॉर्म है, रेक्टेंगुलर टाइप का आपको लग रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा जो बढ़िया दिखने में लगता है। ये आपको जला के हम दिखाते हैं तो ऐसा कुछ फील आने वाला है। तो काफ़ी ज़्यादा रिफ्रेशिंग, काफ़ी ज़्यादा जो डिफरेंट सा डिज़ाइन है वो अब इसको मिल चुका है। तो ये चीज़ अच्छी हो गई है। नीचे जो फॉग लैंप है वो भी आपको कम्प्लीटली जो है एलईडी के अंदर मिल जाते हैं। बाकी बात की जाए इसकी ग्रिल की, तो यहाँ पे आपको ग्रे कलर की फिनिश के अंदर ग्रिल मिल जाती है। सामने आपको क्रोम भी मिल जाता है, बट जो क्रोम है इस बार वो पहली वाली जो Brezza थी उससे थोड़ा सा कम किया गया है, बट जो चेंजेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन है अब इनका, और जो डिज़ाइन है यूथ ओरिएंटेड लग रहा है। नीचे स्किड प्लेट मिल जाती है आपको, सिल्वरिश कलर की स्किड प्लेट जो है वो ऑफर हो रही है। एंड यहाँ पर रेड कलर के अंदर ये कल जो Brezza है बहुत ही ज़्यादा कमाल की लग रही है। बात की जाए इसके व्हील की, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑल न्यू एलॉय व्हील्स का सेटअप देखने को मिल जाता है। 16 इंच के आपको एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना ही जो बेहतरीन डिज़ाइन है वो आपको देखने को मिलता है। 215 का जो प्रोफाइल है ये आपको यहाँ पे मिल जाता है, तो विच लुक्स वेरी गुड। और बात की जाए अगर इसके ओ आर वी एम की, तो Dual Tone के अंदर आपको ओ आर वी एम्स मिल जाते हैं। ग्लॉसी ब्लैक है, नीचे यहाँ पे आपको मिल रहा है 360 degree camera. जी हाँ दोस्तों, अब जो है आपको Brezza के अंदर मिल जाता है 360 degree camera. तो ये बहुत अच्छी चीज़ हो चुकी है कि जैसा आपको बलेनो के अंदर अब सेटअप मिलता है वही चीज़ आपको Brezza के अंदर मिल गई है। एंड यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं, ये देख सकते हैं आप साइड लुक प्रोफाइल इसकी आपको ऑलमोस्ट वैसी ही लगेगी। बॉक्सी डिज़ाइन अभी भी कैरी फॉरवर्ड किया गया है। तो ये रहा कुछ इसका साइड लुक। एंड यहाँ पे आपको एक बार चीज़ दिखाते हैं कि Brezza मारुति की पहली गाड़ी है जिसमें जो है आपको सनरूफ ऑफर होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आपको अब जो है Brezza के अंदर सनरूफ मिल जाएगा, जो मारुति की जो इकलौती कार है, देख सकते हैं यहाँ पे आपको सनरूफ ऑफर हो रहा है। तो उनके लिए बहुत अच्छी खबर है जो लोग सनरूफ लेना चाहते थे, बट मारुति में उनको कहीं ना कहीं वो सनरूफ देखने को नहीं मिलता था। ए पिलर ब्लैकड आउट है, बी पिलर ब्लैकड आउट है, ये देख सकते हैं। यहाँ पे आपको फ्यूल टैंक मिल जाता है, ऊपर आपको मिल जाते हैं रूफ रेल जो कि काफ़ी स्टर्डी लगते हैं। यहाँ क्लैडिंग वगैरह भी आपको देखने को मिल जाती है जो कि अच्छी लगती है। इसको स्पोर्टी और मस्कुलर जो स्टांस है वो आपको देखने को मिल जाता है। अब आ जाते हैं रियर पे जो कि सबसे ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो ये देख सकते हैं कितना ही बढ़िया जो है आपको इसका रियर देखने को मिलता है। कोई भी अगर मैं पीछे से Brezza की बैजिंग हटा दूं एंड कोई भी देख के नहीं बता सकता कि ये आपकी Brezza है। ये आपको कहीं ना कहीं उस गाड़ी का फील करा रही है जिसके हम सब दीवाने हैं। यहाँ पे आपको सारा का सारा एलईडी का सेटअप मिल रहा है। नीचे आपको जो टर्न इंडिकेटर है वो आपको हेलोजन में मिलते हैं। बीच में Brezza की बैजिंग है जो कि बहुत ही बढ़िया लगता है। विटारा का जो था इनका पहले विटारा Brezza आती थी, तो विटारा को नाम को हटा दिया गया है एंड अब सिर्फ Brezza हो गई है। ऊपर मिल जाता है आपको शार्क फिन एंटीना एंड यहाँ पे आपको स्मार्ट हाइब्रिड का ऑप्शन मिलता है। तो अब जो Brezza है वो नए इंजन ऑप्शन के साथ आ रही है, वो भी हम आपको बताएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका आपका रिवर्स लैंप हो गया, बीच में आपको सुजुकी का लोगो ये मिल जाता है आपको, इसका कैमरा। तो ये कुछ इसका ओवरऑल लुक आ रहा है। यहाँ पे आपको एक, दो, तीन और ये चार, चार आपको पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स मिल रहे हैं। बीच में आपको कुछ डिफरेंट टाइप का लाइनिंग वाला डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। नीचे आपको स्किड प्लेट है वो भी आपको सिल्वरिश मिल जाती है। तो ये रहा कुछ इसका पीछे का कमाल का लुक, ज़बरदस्त लुक आ रहा है। कहीं ना कहीं आगे का लुक और पीछे का लुक एक दूसरे को बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, तो विच लुक्स वेरी गुड। बाकी अब आ जाते हैं इसके आपको डोर पे दिखा देते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाता है रिक्वेस्ट सेंसर। तो एक बार आपको जो डोर ट्रिम है वो दिखा देते हैं। तो ये देख सकते हैं आपको यहाँ डोर ट्रिम है। कलर के अंदर चेंजेस किए गए हैं, ब्लैक एंड यहाँ पे जो है आपको ब्राउन का जो है टेक्सचर दिया गया है। ब्राउन आपको सॉफ्ट टच पैडिंग मिल जाती है, ये देख सकते हैं। बाकी ये देखिए कितना ही बेहतरीन लग रहा है, सिल्वरिश का काम किया गया है, सिल्वर फिनिश मिल रही है। यहाँ पे आपको क्रोम डोर हैंडल मिल रहे हैं, ये चीज़ बहुत अच्छी हो गई। यहाँ के सारे के सारे जो आपके कंट्रोल्स हैं विंडोज़ के वो भी आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि ये देख रहे हैं आप। यहाँ पे आपको इसके जो स्विचेस हैं ओ आर वी एम्स के वो मिल जाते हैं। टर्न टर्न आप उसको ऑटो फोल्डेबल का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। बाकी ग्रैब करने में जो हैंडल है वो अब पहले से ज़्यादा सॉलिड लगता है, अच्छा लगता है। ट्विटर का सेटअप है यहाँ पे, दो ट्विटर मिल जाते हैं, एक इस साइड एक उस साइड। एंड स्पीकर की प्लेसमेंट यहाँ पे की गई है। प्लस यहाँ पे आपको मिल जाता है वाटर बॉटल का ऑप्शन। ये ग्रैब करने में जो हैंडल है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो चुका है। अब आपको जो है थोड़ा दिखाते हैं यहाँ पे अंदर का। सबसे पहले बात की जाए इसकी सीट्स की, तो सीट में आपको हाइट एडजस्टमेंट मिल जाती है मैनुअल, जैसा कि आपको ये दिख रहा है मैनुअल हाइट एडजस्टमेंट है। बाकी फैब्रिक सीट्स मिलती हैं, बट जो इसकी कुशनिंग है बहुत ही बढ़िया है एंड अंडर थाइस जो कंफर्ट है वो भी बढ़िया रहने वाला है। ये रहा इसका हेडरेस्ट जो कि आपका एडजस्टेबल है और ये रही जी वो वाली सनरूफ जिसके लिए हम सब दीवाने हैं। अब अंदर बैठ के आपको दिखा देते हैं और क्या-क्या चीज़ें हमें यहाँ पे ऑफर हो रही हैं।
अंदर बैठ चुका हूँ मैं एंड जो कैबिन है अब वो पहले से ज़्यादा बढ़िया हो चुका है। जो डिज़ाइन है कम्प्लीटली वो चेंज हो चुका है। देख सकते हैं एक थर्ड वाला जो फील है वो यहाँ पे मिल जाता है, तो कि बहुत अच्छी बात है। पहले भी जो Brezza थी फोर स्टार में आती थी एंड अब भी उम्मीद लगाई जा रही है कि जो अब नई वाली Brezza है वो फोर क्या फाइव स्टार ज़रूर लेके आएगी। कैबिन की बात की जाए तो एकदम रिफ्रेशिंग टाइप का डिज़ाइन मिल जाता है। यहाँ पर आपको स्टेयरिंग व्हील मिल रहा है जो कि कम्प्लीटली न्यू है, जो कि आपको स्विफ्ट के अंदर देखने को मिलता है, नई बलेनो के अंदर देखने को मिलता है। फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील मिल रहा है, लेदर रैप्ड मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा जो प्रीमियम है होल्ड करने में लगता है। यहाँ नीचे जो है सिल्वरिश फिनिश दी गई है। ये सारे के सारे जो हैं स्टीयरिंग माउंटेड जो कंट्रोल्स हैं वो भी ऑफर हो रहे हैं। फ्लैट बॉटम है, काफ़ी ज़्यादा जो प्रीमियम डिज़ाइन है वो देखने को मिलता है। टिल्ट का ऑप्शन भी है, प्लस यहाँ पे आपको टेलीस्कोपिक भी मिलता है। जी हाँ दोस्तों, ये चीज़ बहुत अच्छी हो गई है, टिल्ट के साथ साथ टेलीस्कोपिक का ऑप्शन मिल रहा है, तो ये बहुत बढ़िया चीज़ हो चुकी है। बाकी आप डिज़ाइन देख सकते हैं, डैशबोर्ड का डिज़ाइन कंप्लीटली एकदम आपका नई वाली जैसी बलेनो आ रही है वैसा मिलता है। ऊपर आपको मिल जाता है ब्लैक का ट्रीटमेंट, नीचे मिल जाता है आपको ब्राउन, सिल्वर, काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे कूल ग्लव बॉक्स का ऑप्शन भी आपको देखने को मिलता है, which which is very good. अच्छा है, सिल्वरिश फिनिश है, अलग सा एकदम आपको जो यहाँ पे म्यूजिक सिस्टम है बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। ये आप इसको एक बार आपको ऑन करके दिखाते हैं। यहाँ से इसको प्रेस किया जाएगा एंड यहाँ पे जो आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको इसका मारुति का नया जो स्मार्ट प्रो प्लस वाला जो कनेक्टिविटी वाला फीचर वाला जो आपको म्यूजिक सिस्टम है वो आपको देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर आपको 360 डिग्री जो कैमरा है उसका भी सेटअप देखने को मिल रहा है। उसके अंदर आपको अलग अलग टाइप के जो मोड्स हैं वो देखने को मिलेंगे। जैसे भी आपको थोड़ा सा क्लोज देखना है, वाइड देखना है, वो सारे के सारे ऑप्शंस जो हैं वो आपको इस कैमरा के अंदर देखने को मिलेंगे। साइड जो है ये देख सकते हैं, साइड का भी जो व्यू है वो आपको दिखा रहा है, विच इज़ वेरी गुड. बहुत बढ़िया जो डिज़ाइन है जो इसका म्यूजिक सिस्टम का हो चुका है, क्वालिटी, साउंड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया होने वाली है। इस तरीके से अगर हम दबाते हैं तो सारा का सारा जो सराउंड का व्यू है वो ले लेता है। आपके आसपास सराउंडिंग में क्या चीज़ें हैं वो आपको चीज़ यहाँ से पता चल जाती है। ये देख सकते हैं, यहाँ पे हमने अगर बटन को प्रेस किया तो उसके बाद जो सारा का सारा जो साइड का व्यू है वो दिखा देता है, डिटेक्ट करता है एक्चुअली। तो ये चीज़ें आपको आपकी जो नई बलेनो आई है उसमें भी आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे बात की जाए इसके एसी की, तो एसी आपको मिल जाता है एकदम ऑटो ऑटोमेटिक एसी का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। नीचे आपको मिल जाता है वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पे पोर्ट्स वगैरह दिए गए हैं। ये है इसका गियर नॉब जो आपको फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ मिल जाता है। पहले भी फाइव स्पीड आता था, अभी भी आता है। यहाँ टेक्सचर टाइप का जो डिज़ाइन है ब्राउन कलर में, वो काफ़ी ज़्यादा फील बड़ा अच्छा कर रहा है, अच्छा प्रीमियम फील हो रहा है। कुशनिंग की बात की जाए तो ज़बरदस्त कुशनिंग आपको देखने को मिल जाती है। मारुति की जो फ्रंट की कुशनिंग होती है वो बहुत ज़्यादा अमेजिंग होती है। ये रहा, अब आपको दिखाते हैं एक बार चला के। एंड इसका जो HUD है वो तभी ऑपरेट करता है जब उसको हम गाड़ी को ऑन करते हैं। तो यहाँ से देख सकते हैं ये इसका HUD जो है हेड अप डिस्प्ले, उसको हमने निकाल दिया है। एंड यहाँ पे दिख रहा होगा आपको ये स्टार्ट हो चुका है। एंड इसके अंदर जो डिस्प्ले है वो आपको विजिबल हो, हो रहा होगा। अभी इस टाइम लो फ्यूल का जो ऑप्शन है वो दिखा रहा है क्योंकि अभी इसमें गाड़ी में तेल नहीं है।
तो ये रहा कुछ इसका लुक, तो आप ये चेकआउट कर रहे हैं यहाँ पे। एंड Brezza जो है अब कम्प्लीटली बिल्कुल चेंज हो गई है। लोग बहुत टाइम से वेट कर रहे थे कब और इसका फेस लिफ्ट आएगा। एंड यहाँ पे आप इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर चेक कर रहे हैं, दो तरफ आपको मिल जाता है एनालॉग एंड बीच में मिल जाता है डिजिटल। तो साइड में जो इसका टैकोमीटर है वो भी एनालॉग है एंड स्पीडोमीटर भी एनालॉग है। बीच में आपको सारा का सारा जो है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर जो एलईडी एमआईडी मिल जाती है वो सारी की सारी आपको डिजिटल मिल रही है। उसको आप उसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह आप इस नॉब के थ्रू जो है एक्सेस कर सकते हैं। तो ये रहा इसका कुछ लुक एंड यहाँ से इसका जो हेडअप डिस्प्ले है वो आपका निकलता है। बाकी बात की जाए सनशेड की, तो यहाँ पे आपको टिकट का ऑप्शन मिल जाएगा, टिकट होल्डर है। यहाँ पे आपको सन ग्लास होल्डर का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। आईआरवीएम है आपके ऑटोमेटिक वाले, और ये आ जाती है यहाँ पे लाइट्स इसकी जो आपकी हैलोजन के अंदर आती है, एलईडी के अंदर आप इसको रेट्रोफिट करवा सकते हैं। बाकी बात की जाए यहाँ पे तो सबसे अच्छी चीज़ होने वाली है ये इसकी सनरूफ। देख सकते हैं दोस्तों, अच्छा खासा जो बोल सकते हैं इसका साइज़ आपको देखने को मिल जाता है। आपको जो पीछे है उसको आपको दबा के करना पड़ेगा बिकॉज वन टच पीछे डाउन नहीं होती। आगे आप करना चाहेंगे तो आपको वन टच दबा के आप इसको आगे कर सकते हैं। तो ये चीज़ है, काफ़ी अच्छा जो साइज़ है वो आपका सनरूफ का देखने को मिल जाता है। बहुत टाइम से इंतज़ार था हमें सनरूफ का कि मारुति की गाड़ी में कब ये सनरूफ हमें देखने को मिलेगी। तो फाइनली जो है सनरूफ हमें देखने को मिल चुकी है। देख सकते हैं ऑपरेट कर रहे हैं, मज़ा आ रहा है एंड अच्छा लग रहा है। ऊपर से जो फील आ रहा है ना, ऊपर से लाइट्स पड़ रही हैं तो बढ़िया लग रहा है। ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छा जो स्पेस है वो हमें देखने को मिल जाता है। तो यहाँ रही सनरूफ की कहानी। अब क्या करते हैं, अब हम आपको ना जो सारा का सारा है पीछे का दिखा देते हैं। उससे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्लव बॉक्स मिल जाता है जिसके अंदर स्टोरेज का ऑप्शन भी आपको देखने को मिलता है। ये अच्छा खासा डिसेंट साइज़ का है जो एडजस्टेबल है आपका, आप इसको स्लाइड कर सकते हैं, इसको आपको ऐसा मिल जाता है। अब क्या है, अब आपको रियर वाले डोर पे भी चल के एक बार चेकआउट करा देते हैं। यहाँ पे जो डोर है ड्राइवर साइड है, one touch down and one touch up का जो ऑप्शन है वो आपको सिर्फ ड्राइवर साइड विंडोज़ के अंदर देखने को मिल जाता है। तो ये रहा कुछ आगे का। तो दोस्तों अब चलते हैं इसके रियर की तरफ एंड जो रियर का स्पेस है वो भी आपको दिखाते हैं। उससे पहले जो इसका डोर ट्रिम है वो आपको चेकआउट करा रहे हैं। यहाँ पे भी आपको वही ब्लैक का कॉम्बिनेशन मिल रहा है, ब्राउन का कॉम्बिनेशन देखने को मिल रहा है with soft touch padding which is very good. यहाँ पे ग्रैब हैंडल है, काफ़ी अच्छा है। ये रहा इसका विंडो का कंट्रोल जो आप नॉर्मली ऑपरेट कर सकते हैं। क्रोम डोर हैंडल मिल रहा है, यहाँ पे एक लीटर की वाटर बोतल, ये आपकी स्पीकर ग्रिल एंड अच्छा खासा वाइड एरिया आपको देखने को मिलता है। एक बार अंदर बैठ के आपको दिखाते हैं कितना ही जो स्पेस है वो देखने को मिल जाता है। तो देख सकते हैं गाइज, मैंने अपनी जो सीट है आगे अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट की थी, उसके बाद भी जो नी रूम है काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव जो देखने को मिल जाता है। अंडर थाई जो कुछ सपोर्ट है, कुशनिंग है, बहुत ही एक्सीलेंट होने वाली है। सबसे अच्छी बात है कि अब आपको Brezza के अंदर मिल जाता है रियर एसी वेंट जो कि पहले मिसिंग थे एंड ये बहुत ज़्यादा नेसेसिटी चीज़ है, आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं। नीचे आपको जो है टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है। स्पेस की बात की जाए तो काफ़ी अच्छा स्पेस जो है आपको देखने को मिल जाता है।
आराम से आप यहाँ पे तीन एडल्ट्स ऑक्यूपाई हो सकते हैं। बाकी बात की जाए तो रियर हेडर्स आपके जो हैं इसके अंदर आपको एडजस्टेबल मिल जाते हैं। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट का ऑप्शन भी आपको इस चीज़ के अंदर देखने को मिल जाता है सीट के अंदर। यहाँ बीच में आपको जो है आर्मरेस्ट वो चीज़ देखने को मिली है। थोड़ी सी दिक्कत हो रही है हमें इसको निकालने में। एंड अब आपको दिखाते हैं, यहाँ पे आपको दो कप होल्डर के साथ ये जो आर्मरेस्ट है वो देखने को मिल जाता है। तो ये चीज़ अच्छी होने वाली है। कंफर्ट का पूरा का पूरा जो ख्याल रखा गया, अच्छा खासा जो पीछे कंफर्ट मिल रहा है। सिक्सटी फोर्टी का स्प्लिट आप देख सकते हैं, ये आपको देखने को मिलता है। बाकी कुशनिंग एक्सेलेंट, कोई दिक्कत ही नहीं है। यहाँ से आप इसका फ्रंट लुक चेक कर रहे हैं, काफ़ी ही ज़्यादा जो है नया जो डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है, which looks very good, attractive हो गया है बहुत ज़्यादा। अब जो Brezza है वो पुराने के मुकाबले कहीं ज़्यादा अच्छी लगने लगी है। अब आपको इसका जो बूट है वो भी एक बार दिखा देते हैं। तो यहाँ पे अगर देख सकते हैं, यहाँ पे आपको जो बूट है उसकी ओपनिंग काफ़ी ज़्यादा वाइड होने वाली है। दोस्तों बात की जाए इसके ओवरऑल स्पेस की तो 328 लीटर का जो पहले स्पेस मिलता था वही आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको पार्सल ट्रे देखने को मिल रही है। बात की जाए यहाँ पे साइड में भी आपको जो स्पेस है वो मिल जाता है, यहाँ पे इस साइड में भी मिल रहा है एंड इस साइड में भी आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे मिल जाता है आपको हुक एंड यहाँ पे जो है लाइट मिल जाती है जिसको आप ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं। ये चीज़ अच्छी हो गई है। बाकी बात की जाए नीचे तो नीचे आपको मिल जाता है स्पेयर व्हील, ये देख सकते हैं यहाँ पे स्पेयर व्हील की जो प्लेसमेंट है वो की गई है। बात की जाए इसकी टायर प्रोफाइल की तो वही सेम टायर प्रोफाइल आपको देखने को मिलती है। दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह का जो प्रोफाइल है वो देखने को मिलता है। तो अच्छी चीज़ है कि आपका जो टायर साइज़ है उसको डाउनग्रेड नहीं किया गया। नॉर्मली आजकल कंपनीज है जो इसको करने लगी हैं। तो अब इसको कर देते हैं बंद एंड अब बारी आती है इसके इंजन बे की। तो इंजन बे की कहानी भी हम जान लेते हैं। यहाँ से उसको खोलना है एंड अब जो है अब इंजन की तरफ बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं इंजन। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे आपको वही सेम 1.5 लीटर का इंजन मिलने वाला है। जो यहाँ का इसका बोनट है वो काफ़ी ज़्यादा हैवी है, इंसुलेशन हो चुकी है। अब नया आपको इंजन मिल जाता है के फिफ्टीन सी वन पॉइंट फाइव का फोर सिलेंडर का आपको जो Petrol इंजन है वो देखने को मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 103 बी एच पी की पावर और 137 एन एम का जो टॉर्क प्रोड्यूस करता है। ये देख सकते हैं आपको इंजन भी मिल रहा है, काफ़ी रिफाइंड इंजन है ये। एंड यहाँ से अब इसको कर देते हैं क्लोज। और ये बता दें कि आपको यहाँ पे ये कलर भी आपको देखने को मिल जाएगा, दोनों Colours यहाँ पे खड़े हैं तो ये दोनों Colours आपको मिल सकते हैं। वाइट में भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है Brezza, रेड में तो क्या ही कहने, बहुत ही लाजवाब कलर है रेड भी, एंड वाइट भी one of the best colour हो जाता है Brezza का। तो गाइज आई होप कि आपको जो हमारी वीडियो है पसंद आई होगी एंड आपके लिए हर जो वेरिएंट्स हैं Brezza के उसके ज़रूर हम आपके लिए Review लेके आएंगे एंड आपको मिलेंगे अच्छी अच्छी वीडियो लेके। तब तक bye bye, take care, love you all, जय हिंद जय भारत। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना सब्सक्राइब। बाय बाय, टेक केयर, आपसे मिलेंगे अच्छी अच्छी वीडियो लेके।